अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट की परफॉर्मेंस के बारे में कि मार्केट कैसी नज़र आ रही है, मार्केट कहाँ जा सकती है। आज के इस रिव्यू के अंदर देखेंगे इंडेक्स के अंदर जो तेज़ी आई है वो किन रीजंस की वजह से हो सकती है, उन सबको भी जो है वो डिस्कशन के अंदर लाया जाएगा। वीडियो को शॉर्ट रखा जाएगा ताकि कम वक्त में ज़्यादा चीज़ों को डिस्कस किया जा सके। मार्केट के लेवल्स क्या हैं, मार्केट की फॉर्मेशंस कैसी बन रही है और गोइंग फॉरवर्ड क्या चीज़ नज़र आ रही है, तो इन सब चीज़ों को in a short span of time कोशिश किया जाएगा कि उसमें डिस्कस कर सकें। जो लोग इस अकाउंट हमारे चैनल पे न्यू हैं तो वो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा जिससे आपको हमारी लेटेस्ट अपडेट मिल सकेंगे। तो आज की मार्केट की परफॉर्मेंस के बारे में अगर बात की जाए तो मार्केट ने जो है वो ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट की तेज़ी दिखाई, जहां पे मार्केट तकरीबन 1015 पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग दी है। अगर वॉल्यूम देखी जाए तो 136 मिलियन का वॉल्यूम लगा है, जो कि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है कंपैरेटिव टू मार्केट एक्शन। जैसे कि अगर मार्केट एक्शन की बात की जाए कि इंडेक्स के लेवल्स में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, मींस के जो गेन आया बहुत ज़्यादा है, बट वॉल्यूमेट्रिक साइड के ऊपर इतना गेन नहीं आया। तो अगर हम यहाँ पे मंथली चार्ट ओपन करें जो कि लाइन चार्ट है PSX का, और जब तक ये ओपन होता है तब तक हम लो को डिस्कस करें तो लो वाज 64,079 जो कि ऑलमोस्ट प्रीवियस क्लोज था, और हाई जो था दैट इज 65,202 के मार्केट ने जो है तकरीबन 1200 पॉइंट के आसपास मार्केट गई थी, देन मार्केट के बाद डिक्लाइन आया। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि KSE100 index का जो आज का वॉल्यूम है दैट इज 136.55 मिलियन, और अगर कल का देखा जाए तो 125 मिलियन। तो ऑलमोस्ट अगर यहाँ पे देखा जाए तो 11 मिलियन जो शेयर्स का इजाफा हुआ है ओनली, जबकि इंडेक्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो जंप आया है पॉजिटिव साइड के ऊपर, विच इज़ कह सकते हैं कि इनिशियल के के स्टार्ट इट्स गुड। अच्छा, उसके बाद टॉप एक्टिव स्टॉक्स में W T L, Synergy, कोसम, केल, P R L, हैस्कोल, टेली, छोटे छोटे नाम है, बड़े नाम नहीं है। तो चलिए Technical चार्ट पे चलते हैं। Technical चार्ट हमें क्या सजेस्ट करता है, जैसे कि अभी रिसेंटली हमने Twitter के ऊपर अपडेट भी किया है कि इसी सेम चार्ट को कि बॉक्स स्ट्रैटेजी जिसको हम कह सकते हैं कि मार्केट जो ट्रेड हो रही है वो एक बॉक्स के अंदर हो रही है। अब इस बॉक्स से क्या मतलब है और किन लेवल्स को ध्यान में रखना ज़रूरी है, तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा जूम इन करते हैं और फिर चलते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लास्ट क्लोज लो था वो था 63,000 856 और आज का जो लो है वो है 64,079। एक बात तो ये तय हो गई कि मार्केट ने अपने लो को मेंटेन किया है। इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट को इस लेवल को एटलीस्ट जो है वो बरकरार रखना ज़रूरी है फॉर अप ट्रेंड। तो अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करती है then definitely more selling pressure will come. But जैसे कि मार्केट ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी एक बिग बुलिश कैंडल बनाई है, बट वॉल्यूम्स लो हैं अभी, तो इसकी वैलिडेशन बहुत ज़रूरी है। फर्दर मार्केट अपने इस जोन के अंदर आ चुकी है जो कि है 64,900 से 65,300 का जोन है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रीवियसली मार्केट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेजिस्ट कर चुकी है और इसके बाद काफ़ी ज़्यादा डिप भी मार्केट ने यहाँ पे लिया है, जैसे कि यहाँ से यहाँ तक का डिप। ये अगर हम काउंट करें कितने पॉइंट्स से, तो ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए कि ये हैं आपके कुछ रफली 6000 पॉइंट्स जहाँ पे मार्केट ने डिक्लाइन लिया था। तो अब मार्केट वापस से उस उस पर्टिकुलर एरिया को रीटेस्ट कर रही है। अब इस रीटेस्ट के लिए जो इम्पोर्टेंट ट्रिगर है वो है आईएमएफ के साथ जो अभी ऑनगोइंग बातचीत चल रही है फॉर जो थर्ड एंड फाइनल रिव्यू है, जिसमें थ्री बिलियन की ट्रांच जो है वो मिलना बाकी है अभी। और उसके साथ साथ गवर्नमेंट जो है वो ये भी प्लान कर रही है जो कि अप्रैल के अंदर जो है ऑलमोस्ट ये जो एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी है ये वो ख़त्म होगी, तो गवर्नमेंट ये भी प्लान कर रही है कि फर्दर जो है वो एक लॉन्ग टर्म प्लान लिया जा सके। अभी तक उसका क्वांटम जो है वो डिस्क्लोज नहीं किया है मिनिस्ट्री की तरफ से, बट डेफिनेटली uh, बातचीत में ये वाली चीज़ भी ऑन टेबल है कि वहाँ पे बात की जाए। तो अगर ये चीज़ हो जाती है और आईएमएफ की तरफ से ग्रीन सिग्नल मिलता है तो देन uh, कुछ सांस लेने की जो uh, हालत होगी PAKISTAN की वो आ सकती है। जो एक्सटर्नल प्रेशर है एफएक्स रिजर्व्स के ऊपर वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा। प्लस जो फर्दर एक और चीज़ जो कि न्यू प्राइम मिनिस्टर ने बात की थी कि वो जीसीसी कंट्री से जो है वो बोरिंग की तरफ भी जा सकते हैं। तो अगर आईएमएफ जो है वो लोन अप्रूव करता है, आईएमएफ एक ग्रीन सिग्नल और कॉन्फिडेंस दिखाता है PAKISTAN की परफॉर्मेंस के ऊपर, तो देन डेफिनेटली जो अदर जीसीसी कंट्रीज हैं वो भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं और फंड की जो अभी क्राइसिस चल रहे हैं वो थोड़े से ईज अप हो जाएंगे, जो कि मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव सेंटिमेंट जो है वो प्रिवेल होगा और मार्केट को ऊपर की तरफ पुल कर सकते हैं। बट ऑन द कॉन्ट्ररी अगर इन्फ्लेशन हिट करता है, इसके अलावा इससे पहले एक और चीज़ जो कि ऑन कार्ड्स है विच इज़ मॉनेटरी पॉलिसी. तो मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगी यहाँ पे।
तकरीबन एक सर्वे था जो मार्केट का था, उसके अंदर 55 परसेंट जो लोग हैं, जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं दे कंसीडर्ड के रेट कट जो है वो नहीं होगा अभी, स्टेटस को रहेगा। और जबकि 45 परसेंट के आसपास जो है वो ये कंसीडर कर रहे हैं कि रेट के अंदर जो है वो कट आ सकता है बेस्ड ऑन इन्फ्लेशनरी नंबर, जो कि कल की वीडियो में भी डिस्कस किया था कि इन्फ्लेशन के नंबर सॉफ्ट आए थे फैब के अंदर, बट मार्च के नंबर्स क्रूशल हैं क्योंकि मार्च के नंबर्स अगर फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच के साथ देखा जाए तो बढ़ सकते हैं। इसीलिए हमारा जो स्टांस है वो भी यही है कि अभी गवर्नमेंट को INTEREST RATE को फौरन से कट नहीं करना चाहिए, इन्फ्लेशन को ज़रा कंट्रोल में आने दें, उसके बाद अगर रेट कट होंगे तो फिर हम कह सकते हैं। और इसके साथ साथ इंटरनेशनल मार्केट की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा खबरें जो हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में भी है कि फेड का रेट कट होगा, बट वो जून के अंदर एक्सपेक्टेड है कि अब जून के अंदर रेट कट होगा। इसी तरह से जो यूरोपियन यूरोप है, यूरोप के अंदर भी जो रेट कट होगा वो एक्सपेक्टेड है वो कि वो अभी आ, आप कह लें कि वेरी नेक्स्ट या सून नहीं होने वाला, तकरीबन जून तक जो है वो रेट कट की एक्सपेक्टेशंस हैं कि रेट कट होगा। तो अगर इंटरनेशनल मार्केट को देखें अलॉन्ग विद Pakistan पाकिस्तानी मार्केट, तो यहाँ पे भी स्टेटस को रखना अभी नीड है गवर्नमेंट की। ऑल दो कि आज जो मार्केट के अंदर एक बहुत ज़्यादा उछाल आया था उसके अंदर एक ये भी है जो ऑक्शन हुए हैं वो ऑक्शन काफ़ी पॉजिटिव हैं, जो यील्ड्स हैं वो ड्रॉप हुई हैं, जिसकी वजह से पॉजिटिव सेंटिमेंट यहाँ पे बन पा रहा है कि रेट कट के जो चांसेस हैं वो हो सकते हैं। जो 45 परसेंट लोग हैं जो कि एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि रेट कट हो सकता है, तो वो इस बेसिस के ऊपर। तो let's see monetary policy announce होती है तो उस पर क्या आता है। देन जो बजट वगैरह भी आएगा तो वो भी एक ट्रिगर होगा मार्केट के लिए, but pre budget rally, pre election rally already done. तो अब मार्केट या तो कंसोलिडेशन फेज में जाएगी, क्योंकि डेफिनेटली अगर आईएमएफ जो है वो कुछ चीज़ों के ऊपर आता है और ग्रीन सिग्नल देता है तो वो अपनी कंडीशंस भी अप्लाई करेगा। जैसे कि एक न्यूज़ मार्केट में चल रही थी कि जो आ, फीड गैस है, जो बेसिकली जो फर्टिलाइज़र सेक्टर को जो सस्ती गैस दी जा रही है उसको इमीडिएटली बेसिस के ऊपर रोका जाए और प्रॉपर रेट चार्जिंग हो, इस तमाम चीज़ें। तो ये भी एक न्यूज़ इन सर्कुलेशन है। तो ये तमाम फैक्टर्स हैं जो कि मार्केट के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं। तो इसलिए बड़ा क्रूशियली डिसीजन है कि आप अगर प्रॉफिट्स में हैं तो प्रॉफिट टेकिंग करके साइड पे हो जाएं और वेट करें for a safe entry. Safe entry का मतलब ये हो गया कि अगर मार्केट 67,167 के लेवल को ब्रेक करती है then you can continue with your holdings, क्योंकि मार्केट के अंदर एक बुलिश सेंटिमेंट आएगा, इस बॉक्स को मार्केट जो है वो ब्रेक करेगी तो फर्दर ऊपर जा सकती है। अदरवाइज मार्केट के अंदर फिर से यही अप एंड डाउन रहेगा, मार्केट यहाँ पे ही कंसोलिडेट होती रहेगी और डेफिनेटली मार्केट फिर इवेंचुअली जब बायर्स निकल जाएंगे मार्केट से तो सिर्फ सेलिंग प्रेशर एग्जिस्ट करेगा और सेलिंग प्रेशर मार्केट को काफ़ी ज़्यादा नीचे ला सकता है।
तो इसलिए ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सो होपफुली कि इन लेवल्स को ध्यान में रखते हुए आप अपनी ट्रेडिंग, स्विंग, इंट्राडे स्ट्रैटेजीज को प्लान करेंगे, अ, ना कि सिर्फ और सिर्फ जो है वो आप इंट्राडे के ऊपर इस चीज़ को अप्लाई करें, आप अपनी स्विंग और पोजिशनल ट्रेड्स को भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं और इन लेवल्स की बेसिस के ऊपर अपने पोर्टफोलियो की, अ, जो भी शफलिंग करनी है, री रीएलोकेशन, रीलोकेशन करना है, वो तमाम चीज़ें आप कर सकते हैं। So guys thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much once again for watching this entire video.